हेलो फ्रेंड्स, तो होटल और रेस्टोरेंट में मटन के अलग अलग पार्ट्स को अलग अलग तरीकों से बना के तैयार किया जाता है। आज मैं आपको बताऊंगा मटन चाप मसाला करी कैसे बनाई जाती है। ये खाने में टेस्टी होती होती है, बनाने में भी ईजी होती है और बहुत ही जल्दी पक भी जाती है। तो चलिए फिर रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने 700 ग्राम मटन चाप ली है। ये देखिए, जब भी आप मटन परचेज़ करते हैं, चाप परचेज़ करते हैं, उसके साथ में ना मीट के छोटे छोटे पीसेस आपने रखवा लेने हैं इस तरह से। और देखिए, फ्रेश मटन की पहचान हल्का सा पिंक रेड कलर का होता है। और यहाँ पे आपने सबसे पहले ना चाप को एक बार अच्छी तरह से धो भी लेना है। आप चाहें इसमें थोड़ा सा नमक डाल के भी इसको धो सकते हैं ताकि बाहर से एक्स्ट्रा ब्लड वगैरह या थोड़े बाल वगैरह कुछ भी चीज़ लगी हो ना, वो अच्छी तरह से निकल जाए। तो ओके, देखिए मटन को अच्छी तरह से मैंने धो लिया है। धोने के बाद इसको छन्नी में रख देते हैं ताकि इसका जो पूरा पानी है वो निकल जाए। तब तक और तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने देखिए पाँच मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं। 700 ग्राम मटन बनाने के लिए पाँच प्याज काफ़ी है। यहाँ पे प्याज को आपने स्लाइस काट लेना है, लंबा लंबा काट लेना है। और के देखिए इसके लच्छों को अलग अलग कर लीजिए। और यहाँ मैंने स्टेनलेस स्टील की कढ़ाई ली है। सबसे पहले हम उसमें ऑयल ऐड करेंगे, तो कम से कम सौ एम एल आप इसमें ऑयल ऐड कर दीजिए। ऑयल जैसे थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, थोड़े से खड़े मसाले डालने हैं अच्छे फ्लेवर के लिए। दो तेज़पत्ता, एक टुकड़ा दालचीनी, इसके साथ में दो से तीन आप बड़ी इलायची ऐड कर दीजिए। एक छोटा सा पीस आपने इसमें जावित्री ऐड करनी है। जावित्री का यूज़ आप कम कीजिएगा, बहुत ही स्ट्रॉन्ग इसका फ्लेवर होता है। तीन से चार आपने इसमें लौंग ऐड करने हैं, दो से तीन आप इसमें छोटी इलायची और थोड़ी सी काली मिर्च डाल दीजिए। इन मसालों को हल्का सा आपने गर्म कर लेना है। जैसे मसाले गर्म हो जाएंगे, इसके बाद आपने इसमें स्लाइस कटा हुआ प्याज ऐड करना है। और गैस की फ्लेम आपने हाई करनी है। हाई फ्लेम में आपने प्याज को ना अच्छी तरह से पका लेना है। तब तक पकाना है जब तक प्याज अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। और साथ में आपने आधा चम्मच इसमें नमक ऐड करना है। नमक डालने से प्याज जो वो जल्दी पक जाता है, क्योंकि पानी जल्दी छोड़ेगा तो प्याज पकेगा भी जल्दी। यहाँ पे ये देखिए प्याज यहाँ पे सॉफ्ट हो चुका है। ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना आपने इसको, क्योंकि इसके साथ में मटन की भुनाई की जाएगी। ये देखिए मटन भी यहाँ पे मैंने डाल दिया है सारे का सारा, और अच्छी तरह से मटन के साथ प्याज को ना मिक्स कर लेते हैं। अब आपने ना गैस की फ्लेम थोड़ी देर के लिए हाई करनी है ताकि मटन के पीसेस जो हैं जल्दी गर्म हो जाए। यहाँ पे जैसे मटन के पीसेस गर्म हो जाएंगे, इसके बाद आपने गैस की फ्लेम ना मीडियम कर देनी है और थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा आप इसमें लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर दीजिए। इससे क्या होगा, केवल मटन ज़्यादा ही डार्क हो जाता है, तो आपका मटन ना हल्दी और मिर्ची के साथ पकेगा, वो ज़्यादा डार्क नहीं होगा। हल्दी मिर्ची को भी मिक्स कर लीजिए और थोड़ी देर आपने मटन की ना भुनाई कर लेनी है। तो क्या देखिए यहाँ पे मैंने मटन को लगभग पाँच मिनट तक भून लिया है। इसके बाद आपने ना मटन को ऊपर से कवर कर देना है और कवर करके कम से कम दस से बारह मिनट तक मीडियम फ्लेम में यहाँ पे पकने देना है। ऐसा करने से क्या होगा, जो हमने इसमें प्याज डाला है ना वो पूरी तरह से गल जाएगा, उसकी ग्रेवी बन जाएगी। तो जब तक मटन पक रहा है मसाला तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे एक बाउल लिया है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच आपने इसमें degi mirch powder है, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करना है। तीखा करने के लिए थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर और एक से डेढ़ चम्मच आप इसमें धनिया पाउडर ऐड कर दीजिए। और साथ में आपने इसमें थोड़ा सा जीरा पाउडर डालना है। कच्चा जीरा पाउडर का मैंने यहाँ पे यूज़ किया है, बाकी garam masala powder लास्ट में ऐड करेंगे ऊपर से।
तो क्या देखिए मसालों को मिक्स कर लीजिए और यहाँ पे 10 मिनट हो चुके हैं मटन को भूनते हुए। अब देख सकते हैं मटन का जो कलर है वो भी चेंज हो चुका है और जो इसमें हमने प्याज डाला था ना वो भी अच्छी तरह से गल चुका है। और एक बार 10 मिनट तक कवर करके पकाएंगे ना तो आपने बीच बीच में पलटा यहाँ पे चलाते रहना है। और इसके बाद आपने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करना है। तो दो छोटे चम्मच भर के आप इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए। मटन बनाने के लिए जो अदरक लहसुन के पेस्ट का यूज़ करते हैं, बराबर क्वान्टिटी में अदरक और लहसुन आप डाल सकते हैं पेस्ट बनाने के लिए। अदरक लहसुन के पेस्ट को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और हाई फ्लेम में आपने ना मटन के साथ पाँच मिनट तक पेस्ट को भी यहाँ पे पका लेना है ताकि अदरक और लहसुन का जो अपना स्ट्रॉन्ग फ्लेवर होता है ना वो ख़त्म हो जाए। फिर आपने इसमें मसाले ऐड करने हैं और मसालों के साथ में आपने इसमें थोड़ा सा नमक भी ऐड कर देना है। तो आधा चम्मच मैंने इसमें देखिए नमक भी डाल दिया है, बाकी थोड़ा सा नमक मैंने प्याज को पकाते टाइम भी यूज़ किया था यहाँ पे। मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और गैस की फ्लेम आपने ना इस टाइम में मीडियम रखनी है। ज़्यादा तेज़ गैस में मसालों को नहीं पकाना है तो मसाले जल जाते हैं, कड़वा टेस्ट आता है केवल मटन की ग्रेवी में। और इसके बाद आप इसमें सौ ग्राम दही ऐड कर दीजिए। दही से मटन की ग्रेवी में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है और दही को अच्छी तरह से आपने ना फेंट के डालना है और गैस की फ्लेम इसके बाद हाई कर दीजिए और दही को भी हाई फ्लेम में आप मसालों के साथ मिक्स करके पका लीजिए। तब तक पकाना है दही को मसालों के साथ जब तक मटन की ग्रेवी ऑयल छोड़ना यहाँ पे शुरू ना कर दे। तो क्या देखिए मसाले भी अच्छी तरह से पक चुके हैं और जो हमने इसमें दही ऐड की थी वो भी अच्छी तरह मैंने पका लिया है। इसके बाद आपने इसमें टमाटर ऐड कर रहे हैं। तो टमाटरों का यूज़ मैंने यहाँ पे कम ही किया है, पाँच प्याज और तीन टमाटर काफ़ी रहेंगे सात सौ ग्राम मटन बनाने के लिए। अब आपने टमाटरों को ना मिक्स नहीं करना है यहाँ पे। थोड़ी सी मैंने हरी मिर्च भी ऐड की है, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा मिर्ची से। और क्या देखिए इसके बाद हल्का सा ना बीच सेंटर में आप जगह बनाइए इस तरह से और थोड़ा सा आपने पानी डालना है ऐसे और इसका गैस की फ्लेम एकदम लो करनी है, कम से कम पाँच मिनट तक लो फ्लेम में पकने दीजिए। ऐसा करने से क्या होगा, स्टीम से और टमाटर है ना बहुत ही जल्दी गल जाएंगे। और पाँच मिनट के बाद आपने ना टमाटरों को भी मटन के साथ यहाँ पे मिक्स कर लेना है और थोड़ी देर आपने टमाटरों को भी भुनाई कर लेनी है ताकि टमाटरों का जो अपने खट्टा और कच्चा टेस्ट होता है ना वो ख़त्म हो जाए। तो क्या देखिए अब देख सकते हैं टमाटर भी अच्छी तरह से गल चुके हैं, अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं और टमाटरों की मैंने अच्छी तरह से भुनाई कर ली यहाँ पे। इसके बाद आपने इसमें ना पानी ऐड करना है। तो पानी आपने गर्म डालना है, ठंडे पानी का यूज़ नहीं करना है। ठंडा पानी डालने से मटन का जो कुकिंग प्रोसेस है वो स्लो हो जाता है। गर्म पानी डालेंगे उससे ना मटन की ग्रेवी भी गर्म हो जाएगी जल्दी से और मटन को पकने में टाइम भी थोड़ा सा कम लगता है। तो लगभग एक लीटर मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया है क्योंकि मटन है इसको पकने में टाइम चाहिए होता है। इसके बाद आपने मटन को ऊपर से कवर कर देना है, एकदम लो फ्लेम में कम से कम एक घंटे तक आप इसको पकने दीजिए। और जल्दी आप इसको पकाना चाहते हैं कुकर में डालिए, बिसल लगवाइए, जल्दी भी पक जाएगा। बट ज़्यादा लॉन्ग टाइम तक मटन को पकाएंगे अच्छे उसके स्टॉक निकलेगा, अच्छे उसके बोन से जूसी निकलेंगे।
तो के देखिए यहाँ पे मुझे टोटली नब्बे मिनट हो चुके हैं मटन को पकाते हुए और मैंने एक पीस चेक किया था, अच्छी तरह से मटन पक चुका है। लास्ट में आपने इसमें आधा चम्मच garam masala powder ऐड करना है, थोड़ा सा फ्रेश काटा हुआ हरा धनिया डाल दीजिए और थोड़ी सी आपने इसमें कसूरी मेथी डालनी है। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। अगर आप थोड़ी सी पतली ग्रेवी खाना पसंद करते हैं तो ये हमारी देखिए मटन चाप करी जो है तैयार हो चुकी है। इसको थोड़ा सा मसाला टाइप बनाना चाहते हैं, ऊपर से कवर कर दीजिए। पाँच से सात मिनट तक मीडियम टू हाई फ्लेम आप इसको पकने दीजिए। ये देखिए यहाँ पे हमारा मटन मसाला करी भी तैयार हो चुकी है। इस तरह से आप इसको थोड़ा ड्राई बनाना चाहते हैं तो ड्राई भी आप इसको बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.